Welcome class 10th। आज हम लोग इस video में करने जा रहे हैं आपका NCERT solutions for exercise 10.2 question number 8। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8 को सॉल्व करेंगे, सॉल्व या प्रूव करेंगे। इस क्वेश्चन में बेसिकली क्या दिया हुआ है कि एक quadrilateral है ABCD, यानी ए बी सी और डी। आपको प्रूव करना है कि A B plus C D is equal to A D plus B C. ठीक है, ए बी यानी ये साइड प्लस सी डी यानी ये साइड, इन दोनों साइड्स का सम इज इक्वल टू इन दोनों साइड्स का सम। ठीक है, ये आपको प्रूव करना है इस क्वेश्चन में, ये आपको प्रूव करना है। ठीक, तो अगर आप सही से देखो, अगर आप सही से देखो तो क्या दिया हुआ है कि भाई डी सी ए और बी क्या है, external points. A B C D, A B C and D are external points, external points, ठीक है, एक्सटर्नल पॉइंट्स हैं ये सब। और अगर हम अंदर वाले ये जिनको टच कर रहे हैं, ठीक है, ये सब टच कर रहे हैं, ठीक, तो क्वेश्चन के हिसाब से अगर ये P है, ये हमारा Q है, ये R और ये S है, ठीक, P Q R S है, ठीक है। तो अगर इसके हिसाब से हम लोग देखें तो P Q R S A B C D are external points and are tangents, are tangents at P Q R S, P Q R S. Therefore हमें एक चीज पता है कि external points, length of tangents are equal, length of tangents, length of tangents are equal, are equal at external points from common external point. ठीक है, फ्रॉम कॉमन एक्सटर्नल पॉइंट। कहने का क्या मतलब है, ये हमने थ्योरम पढ़ी है, ठीक है। अगर जिन्होंने ये video नहीं देखा है जिसमें मैंने ये थ्योरम को प्रूफ भी दिया है और ये थ्योरम के बारे में अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो वो आई बटन के थ्रू जा सकते हैं और वो video देख सकते हैं, ठीक है। या हमारे सर्कल्स की प्लेलिस्ट को एक बार ये अच्छे से देख लोगे तो आपको सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे और अच्छे से डिटेल में। वैसे तो मैं यहाँ बता ही रहा हूँ, ठीक है। तो हमें क्या पता है, length of tangents are equal from common external point. यानी कहने का क्या मतलब है, अगर ये ए हमारा एक्सटर्नल पॉइंट है, ठीक है, ए हमारा एक्सटर्नल पॉइंट है, तो ए एस, ठीक है, ये लेंथ और ए पी, ए एस और ए पी बराबर होगा, बी क्यू और बी पी बराबर होगा, सी क्यू और सी आर बराबर होगा, डी आर और डी एस बराबर होगा, ठीक है। ये सारे एक्सटर्नल पॉइंट से जितनी लेंथ है, ठीक है। यानी कहने का क्या मतलब है कि अगर ये एक्स होगा तो ये भी एक्स होगा, ये अगर वाई होगा तो ये भी वाई होगा, ये अगर जेड होगा तो ये भी जेड होगा, और ये अगर ए होगा तो ये भी ए होगा, ठीक है। यानी ए ए, ठीक है, इस तरीके से लेंथ इक्वल है। हमें प्रूव क्या करना है, A B plus C D. तो हम लोग पहले लिख लेते हैं आर एच एस, ठीक है, आर एच एस तो नहीं है, एल एच एस, ठीक है। एल एच एस के हिसाब से क्या है हमारे पास, हमारे पास है एल एच एस के हिसाब से ए बी, ठीक है, A B plus C D. अच्छा, A B plus C D हमारा कितना है, ए बी देखते हैं, ए बी क्या है, ए बी है एक्स प्लस वाई, ठीक है, एक्स प्लस वाई है तो मैं इसको एक ब्रैकेट में लिख लेता हूँ, plus C D, C D क्या है, A plus Z, C D है मेरा A plus Z is equal to ये क्या हो जाएगा टोटल में x plus Y plus A plus Z, ठीक है, इतना हो जाएगा। तो इसको मैं मान लेता हूँ इक्वेशन वन। फिर हम लोग आते हैं आर एच एस में, ठीक है, in R H S, R H S में हमारे पास क्या है, आर एच एस में हमारे पास है A D plus B C, ठीक है, आर एच एस हमारा कहता है A D plus B C, ठीक है, आर एच एस में A D plus B C है, यानी आप अगर ए डी देखोगे तो ए डी है ए प्लस एक्स, ठीक है, ए प्लस एक्स, ठीक है, ये हमने लिख लिया। फिर आपका बी सी क्या है, बी सी है आपका, बी सी कहाँ गया भाई, हाँ ये बी सी है, ठीक है, ये हमारा बी सी है जो मैं अभी अभी अंडरलाइन कर रहा हूँ, ठीक है, ये क्या है जेड प्लस वाई, ये है आपका जेड प्लस वाई, ठीक है, जेड प्लस वाई। तो इसको भी अगर टोटल करें तो ये भी बनता है x plus Y plus A plus Z, ठीक है, ये बनता है। तो इसको मैंने इक्वेशन टू देख लिया। तो सिंस हम लोग लिख सकते हैं, सिंस, सिंस क्या, equation one is equal to equation two, that implies A B plus C D, A B plus C D is equal to, is equal to A D plus B C, A D plus B C, ठीक है, ये हमने प्रूव कर दिया इस क्वेश्चन के थ्रू। तो ये रहा इस क्वेश्चन का आंसर। इस क्वेश्चन में बेसिक हमारा क्या लग रहा था, हमारी थ्योरम लग रही थी ये वाली। ये थ्योरम क्या कहती है हमारी, length of tangents are equal from common point, ठीक है, कॉमन एक्सटर्नल पॉइंट, ठीक है, कॉमन एक्सटर्नल, ठीक है, एक्सटर्नल वर्ड आपको याद होना चाहिए, एक्सटर्नल। तो ये रहा इस video में इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। अगर आपको ये video पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, जिनको ये डाउट रहा हो उनको शेयर कीजिए, video को लाइक कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में और सारे क्वेश्चंस अगर आपको डाउट हो तो उनको ज़रूर पूछिए। इस क्वेश्चन में अगर कोई डाउट रहा हो तो वो भी पूछिएगा, मैं उसको कोशिश करूंगा कि वहाँ पे आपको क्लियर कर सकूँ। video को थम्स अप दीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट video में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.